Hello friends, welcome to my channel Dimplevlogz. तो आज सबसे पहले मैं आप लोगों को एक क्लिप दिखाना चाहती हूँ। इस क्लिप में बहुत सारे राज छुपे हुए हैं।
मम्मी जी मैं आपको एक घंटे से ढूंढ रही हूँ, आप किससे बात कर रहे हो?
बेटा मैं तेरे पापा जी से बात कर रही हूँ।
मम्मी जी ससुर जी तो नीचे बैठे हैं।
तो जी ये क्लिप देखकर आप लोगों के भी मन में बहुत सारे सवाल उठे होंगे, मुझे पता है, और सो बहुत सारे लोगों को क्वेश्चन के आंसर भी मिल गए होंगे। देखिए ये तो हंसी मजाक वाली एक क्लिप हो गई, तो चलिए आप लोगों ने भी एंजॉय किया, मैंने भी एंजॉय किया, अच्छा भी लगा। लेकिन बहुत सारी बातें ये हैं कि आप देखिए कि जो चाहे वो सास है चाहे बहू है, इन लोगों को जो है टंकी के पास बैठकर ही नए नए आइडियाज़ आते हैं। तो ये कौन सी सास तो नहीं, मतलब बहू को ही आए हैं आइडियाज़। तो आपको पता है कि पुत्तन जो है वो ज्ञान की देवी बनती थी तो टंकी के पास, झूठी बनती थी तो टंकी के पास, है ना। तो ऐसा ही कि सेम ही है कि पीछे खेत भी आपको इसमें नज़र आए होंगे, है ना। ससुर जी नीचे हैं और सास जो है ऊपर किसी और के साथ ही फ़ोन पर लगी हुई हैं बातें करने में। तो ऐसा ही बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर आपको मिले होंगे जब जो गुलाब सिंह हैं वो खेतों में वीडियोस बनाते हुए नज़र आए थे और उन्होंने ये दिखाई दिया था कि ये पुतन किससे बातें कर रही हैं। तो आप लोगों को मैं यहाँ पर ये बताना चाहती हूँ कि चांदपुर में जब पुत्तन जो है वो जाहिल सिंह के, के साथ बातें करती थी तो वो भी बातें जो हैं वहाँ से कैसे कोई किसी को बता सकता है, कैसे लीक आउट हो सकती है कि वहाँ जो है अंदर क्या चल रहा है, है ना। तो ये वो पर्सनल बातें अगर पुत्तन को लगता है कि वो दूसरों तक इतनी दूर देशों तक पहुंचाएगी, तो वहाँ की बातें भी तो दूसरों तक लोगों ने आंखें तो नहीं बंद कर रखी तुम्हारे जैसे, किसी के कानों में रुई तो नहीं घुस रखी है ना। सबके कान भी खुले हैं। जो आसपास के स्टूडेंट वहाँ से इतनी अच्छी अच्छी वीडियो चांदपुर से बनाकर जो लोग सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे हैं, तो इन लोगों को लगता है कि बस यूट्यूब पर जो है हक इन्हीं का है और सबकी आवाज़ बंद करवाने के लिए ये बहुत कोई गेम खेल सकते हैं, किसी को धमकी दे सकते हैं, किसी को स्ट्राइक दे सकते हैं, लेकिन अपना चिट्ठा खुले तो दूसरों पर जो है ये मतलब कि ऐसे करेंगे, है ना। जो कि आपको पता है स्टार्टिंग में झूठी ने भी किया था मोटू बिटिया के साथ मिलकर। मोटू बिटिया ने भी अपने रुतबे का पूरा पूरा फ़ायदा उठाया था, जिसमें उसने बहुत सारे लोगों को स्ट्राइक दे दी थी। उसकी वजह यही थी कि हमारी चाहे वो फेक, खैर मुझे तो कभी भी फेक प्रेगनेंसी नहीं लगी। हाँ इतना ज़रूर था कि एपिसोड इसने लेट अपलोड किए थे, लेकिन इसकी जैसी भी मोटू बिटिया की नहीं, ये झूठी की प्रेगनेंसी थी, अपनी हर प्रेगनेंसी के दिन भी उसने जो है जिससे से भी वीडियो शूट करवा लिए और हॉस्पिटल भी अगर बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स के नाम लिए हैं इसने, लेकिन एक छोटे से हॉस्पिटल में अपना ट्रीटमेंट करवा लिया, अपनी डिलीवरी करवा ली, ठीक है, वो चीज़ें भी इसने दिखा दी। लेकिन बात आती है डॉलर छापने की।
आप डॉलर छापिए, आप इंडियन करेंसी छापिए, आप कुछ भी करिए, किसी को कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर खुद को इन्फ्लुएंसर कहते हो, ठीक है, तो एक अच्छा सा कंटेंट जो है आप अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करिए। फ़िलहाल जो है आप बहुत टॉक्सिक हो चुके हो, आपका कंटेंट बहुत टॉक्सिक हो चुका है, झूठ पर ही टिका हुआ है। लेकिन सच को आ, कहते हैं ना, सांच को आँच क्या है ना, तो जो सच है वो सामने आना ही चाहिए, वो किसी का भी हो। लेकिन यहाँ पर तो ये हो गया कि गड़े मुर्दे उखाड़े जा रहे हैं, गड़े मुर्दे उखाड़े जा रहे हैं। तो आप लोग भी इस बात को समझ लीजिए कि जो लोग अपनी ज़िंदगी जी चुके हैं, जो अपनी जिम्मेदारियां निभा चुके हैं, जो प्रभु के चरणों में लग चुके हैं, भगवान का सिमरन करने का टाइम उनका है इस टाइम पर, लेकिन उनकी बातें हैं या नहीं हैं किसी को नहीं पता। लेकिन फिर भी किसी के मुंह में कहते हैं ना, मैंने पहले भी उस दिन बोला है कि पेट्रोल भर दिया है, आग लगा दी है, तो अब जो है पेट्रोल जब तक ख़त्म नहीं होता वो आग उगलती नज़र आएंगी। और ऐसी आग उगलती नज़र आएंगी कि कानों के मतलब अब क्या बोलें कि सुनना भी पसंद नहीं करते हैं। बहुत सारा कंटेंट है हमारे पास, बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जिनके ऊपर हम लोग बात करते हैं, फ्लाइंग बीस्ट पर बात करते हैं, सौरभ जोशी पर बात करते हैं, कैरी मिनाटी पर बात करते हैं। भाई इतने बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं जिनको लोग देखना पसंद करते हैं। कहाँ ये पुत्तन परी में सब लोग फंस के रह गए हैं, जिनके पास से भी गुजरोगे तो कीचड़ की ही बदबू आएगी, है ना। तो बात ये थी कि बहुत टाइम से पुत्तन का कहना वो चुप है। भाई तुम चुप रही कब, कब रही तुम चुप? क्या तुमने लाइव लाइव नहीं करी? क्या तुमने टॉन्टिंग वे में बातें करते हुए सामने वाले को टारगेट करते हुए अपने एपिसोड नहीं बनाए? पूछना चाहती हूँ जहाँ पर कि पुत्तन से तुम चुप कहाँ रही, कब रही? जब तुमने नन्नू को, जब उसने तुम्हारे घर में आए, अपने बेशक दूसरे दिन ही आए, सेकंड डे ही आए और आकर अपने बेटे के बर्थडे के लिए विश किया, जहाँ फिर पाँच सौ रुपये शगुन दिया, वो भी तुमने यहाँ पर आवाज़ उठा दी सोशल मीडिया पर। कब चुप रही तुम? जब झूठी ने तुम्हारे ही एपिसोड में बोल दिया कि अगर मैं नन्नू जो है वो तुमने उसको धक्के मारे बाहर निकालने के लिए, ठीक है, करो ना पब्लिक वो वाले एपिसोड करो, वो तुमने क्यों हाइड किए हुए हैं? पुत्तन से बोल रही हूँ मैं, कब चुप रही भाई तुम? ठीक है, अब मैं उस कमेंट पर भी बात करूंगी जिसने मुझे कल कमेंट किया, जिसने बोला कि जस्ट लाइक है मतलब your daughter, कि आपकी बेटी जैसी है ये पुत्तन, तो जस्ट लाइक है, हम लोगों ने इतनी सजेशन दी है, वो उसने मानी? कोई नहीं मानी। अगर मेरी बेटी होती ना, मैं बात करना ही बंद कर देती उसके साथ, मैं उसको अपने घर में जगह भी ना देती कि तुम जो है माँ की इज्जत नहीं रख सकते तो तुम अपने बड़ों की इज्जत नहीं रख सकते तो तुम माँ की इज्जत क्या रखोगी। तो फिर वही बात है ना। अच्छा चलो मैं वो उस टॉपिक पे बाद में आऊँगी। तो यहाँ पर मैं ये बताना चाहती हूँ कि जस्ट लाइक ये मेरी डॉटर बिल्कुल भी नहीं है, एक मतलब मेरी डॉटर इतनी बड़ी नहीं है, इतनी उम्र की नहीं है मेरी डॉटर, और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि मैं बता रही हूँ कि ये पुत्तन कब चुप रही। अब पूछना चाहती हूँ मैं पुत्तन से कि धक्के मार के तुम निकाल रही थी तो जी नन्नू की आंखें भर आई, नन्नू रो पड़ा वहाँ पर, इमोशनल हो गया। तो जी झूठी कहती कि मैं ही उसको अंदर लेके आई, मैंने कहा कि तुम अंदर आ जाओ, नहीं तो तुम तो बाहर से ही भेज रही थी, चीख रही थी, चिल्ला रही थी। तुमने वो सीन कट क्यों नहीं किया, तुमने एडिट क्यों नहीं किया? ठीक है, तुम चुप रही, तुम तो बोलते हुए किचन में ज़मीन पर बैठ के बोरी के ऊपर ये बात करते हुए नज़र आई कि अच्छा अब तो मैं नाम ले सकती हूँ, मतलब तुम्हें नाम लेने के लिए नन्नू ने मना किया कि तुम मेरा नाम भी मत लेना। वैसे तुम मेरे हस्बैंड, मेरे हस्बैंड, मेरे पति, मेरे पति, और दो ढाई साल की बात है पुतन, वेट करो तो जब तुम्हें यही तुम्हारा पति याद आएगा। हर पति पत्नी के रिश्ते में बहुत कुछ होता है, कोई ऊंची आवाज़ में बात करता है पति तो पत्नी जो है उस टाइम पे चुप कर जाती है। बहुत सारी सीख दी है हमने यहाँ पर। और तुम्हारे लिए जिन्होंने आवाज़ उठाई है तुम्हारे वही व्यूअर्स हैं जो कभी तुम्हें बहुत पसंद करते थे और तुमने कभी किसी के कमेंट का आंसर नहीं किया। ठीक है, खुद को इतने घमंडी हो गए कि खुद को इतने बड़े यूट्यूबर समझते हुए कभी किसी के दिल में अगर तुम्हारे एपिसोड, तुम्हारे गुलाब सिंह के झूठी के एपिसोड देखने के बाद अगर कोई क्वेश्चन उठा, अगर उसने वो कमेंट में लिख दिया तो तुमने जवाब नहीं दिया। ठीक है, तो यूट्यूब ने भी किसी के हाथ नहीं बांध रखे, सोशल मीडिया है, उन्होंने भी बोला कि आपको पूरा हक है अपनी आवाज़ उठाने का, तो आइए आप सोशल मीडिया पर अपनी आवाज़ उठाइए, अपने क्वेश्चन बोलिए, फिर देखें कि सामने से कोई आंसर देता है या नहीं। तो ऐसे ही बहुत सारे लोगों की आ, कहते हैं ना आवाज़ बन के उनके दिल में गुड़, मतलब जितने भी क्वेश्चन हैं उनको लेके भी मैं आती हूँ यहाँ पर। और मैं सिर्फ और सिर्फ पहले तो यही मेरा आज का इस एपिसोड में यही एक क्वेश्चन है कि तुम चुप कब रही, कब रही तुम चुप, जो तुम्हारी मुंह में अब जबान आ गई और तुम बोलने लग गए, धड़ाधड़ तुम बोलने लगे। और तुमने जब मुंह खोला तो ऐसा कीचड़ उड़ाया, ऐसा कीचड़ उड़ाया कि जो अब इस उम्र में, इस उम्र में तुम जिनका पास्ट कभी रहा भी होगा अगर तुम सामने लेके आओगी तो ये तुम्हारे कर्मा का घड़ा भरेगा। ठीक है, और जो बातें करती हैं बहुत सारी व्यूअर्स जो हैं, तुम्हें आज नहीं पता लगता, तुम्हें मैं ही यहाँ से एक आंसर कहते हैं ना सीख देते हुए नज़र आती हूँ कि कितने भी कमेंट सेक्शन में तुम्हारे साथ लोग बातें करते हैं, तुम्हें अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन वो कभी भी तुम्हारे साथ नहीं खड़े होंगे। तुम्हें कहना है ना जिनको खड़ना है वो हमारे साथ खड़े होंगे, वो आज भी खड़े हैं। ऐसी स्टोरीज़ नज़र आती हैं हमें। ठीक है, तो जो लोग तुम्हारे साथ खड़े हैं ना वो ही फर्स्ट फ्लोर बनवा रहे हैं, वो ही फ़ायदा भी ले रहे हैं। ठीक है, किनको साथ खड़े करना चाहते हो अपने व्यूअर को? व्यूअर जो हैं वो तुम्हें व्यू देते हैं, उन व्यूज़ का वो तुम्हें लाइक देते हैं, जिसका तुम्हें डॉलर मिलता है, तुम्हें पैसा मिलता है, तुम्हें अर्निंग होती है। कभी तुमने उनको भी thank you नहीं किया, फिर भी वो तुम्हारे जो है एपिसोड देखने आते हैं। और मैं पूछती हूँ फिर से, तुम चुप कब रही? कब रही तुम चुप? ना तो तुम जब चुप रही जब तुम्हारी एबी की स्टोरी हुई, जब तुम्हारे साथ हम लोग भी रो पड़े, जब तुमने लाइव की, जब तुमने लाइव पर बोला कि मैंने हेयर कट कर लिए, ठीक है। अपने हेयर को स्टाइल देना, हेयर कट करवा लेना, डजेंट मैटर कि तुम्हारे साथ क्या हुआ, ठीक है। मैटर वो करता है कि तुम क्या दिखा रही हो। तुम लोगों को ट्रॉमा में भेज रही हो, तुम लोगों को स्ट्रेस दे रही हो, ठीक है। लाइव ऐसी की थी कि रो पड़े थे सब लोग, इवन मैं भी थी उनमें से। वही सब चीज़ें कि जहाँ तो फिर वो डॉलर कमाने एक घंटा दो घंटा जितना भी हो गया, उसके बाद अनलिस्ट कर लो, मतलब डॉलर तो मिले ना। बेइज्जती करेंगे और करवाएंगे और कमाई भी करेंगे, ठीक है। मैं तुम्हें बार बार यहीं से ये एक सीख देती हूँ कि बहन तुम अपने रेगुलर नॉर्मल एपिसोड लेकर आओ, तो भाई क्यों कोई कुछ कहेगा, है ना। लेकिन अपने ही टाइटल जो हैं पहले वो देख लो कि टाइटल क्या रख रहे हो, और ख़ुद का जिस दिन सेल्फ डिसीजन लेना सीख जाओगी तो तुम्हारी ऐसी अच्छी लड़की भी कोई नहीं होगी। बहुत सारे लोग होते हैं ऐसे जिनके बहुत सारे राज होते हैं और उनके बहुत सारे राजदार भी होते हैं, पर ऐसा नहीं कि सोशल मीडिया का गलत मतलब आ, मतलब गलत मतलब नहीं, गलत यूज़ करो आप लोग, मिस यूज़ करो आप लोग, ठीक है। अब जो है यहाँ पर मैं ये बताना चाहती हूँ कि मायापुरी थी और भी बहुत सारी ऐसी फिल्मी मैगज़ीन होती थी, स्टार कौन सी थी है ना, वो भी होती थी है ना, बहुत सारी ऐसी मैगज़ीन होती थी जिसमें कि पेज थ्री होता था, है ना। पेज थ्री पर बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ की जो है वो कवरेज पिक के साथ साथ उनके बहुत सारे खुलासे भी होते थे। भाई मुझे एक चीज़ बताओ, सबसे ज़्यादा ट्वेंटी ट्वेंटी की बिग कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट की गई है इस kichdd family की ओर से। लेकिन अब ट्वेंटी थ्री में लास्ट थ्री ईयर से फोर ईयर से यही चला आ रहा है कि पति पत्नी के मुद्दे से हटकर अब जो है बड़े बुजुर्गों के गड़े मुर्दे जो हैं वो उखाड़े जाएंगे, ठीक है। वो जो है कवर पेज थ्री के स्टार बनेंगे।
मतलब कौन है ये, कौन है ये लोग, क्यों अटेंशन इतनी देते हो सब लोग? मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब मेरे साथ शेयर होता है तो मैं यही बोलती हूँ, मत करो शेयर, मत करो, नहीं पसंद देखना बंद करो, ठीक है। एक टाइम था मैं कहती थी पुत्तन को ज़रूर से देखो क्योंकि वो सिंगल मॉम है, उसको ज़रूरत है। अभी जो उसका केस है जो चल रहा है, मतलब उसको अभी वहाँ से तो कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन फ़िलहाल उसको ज़रूरत है, उसको नीड है। तो देखिए आज जो उसने एक पिक शेयर करी है स्टोरी पे कि वो अपने घर को लेके बहुत खुश है। तो भगवान खुशियाँ सबको दे, सबको अपने सर पे छत दे, लेकिन खुशी एक्चुअली में उसी को ज़्यादा होती है जिसने खुद का पैसा लगा के एक मकान खड़ा किया होता है, है ना। और मकान को घर बनाना जो है वो आदमी के हाथ में होता है। नो डाउट पुत्तन जो है बहुत अच्छे से सजा लेगी, संवार लेगी, लेकिन सजाना संवारना अलग होता है, लेकिन घर बनाना अलग होता है। ईंट गारे से खड़ा किया हुआ मकान, तो उसमें रहने के लिए लोग भी तो अच्छे चाहिए, तो ही एक फैमिली होनी चाहिए, तभी मकान जो है ईंट गारे का खड़ा किया वो घर बनता है, जिसमें रहने का मज़ा ही अलग है, सुकून ही अलग है, है ना। अब पुत्तन जो है उसको इतना सुकून है, ये नहीं कि ये सुकून है कि वो अपनी फैमिली के साथ है, नहीं, वो अपनी फैमिली में रहकर भी अपनी फैमिली के साथ नहीं है, है ना। लेकिन उसको ये सुकून है कि फाइनली मैंने अपने सर पे छत जो है वो रख ली है, ताकि मुझे गुलाब सिंह कल को ये ना कहे कि तुम निकलो यहाँ से, ताकि गुलाब सिंह बिल्कुल झूठी जैसे ये ना कहे कि सामान अपना सारा उठा के ले जाओ और उसके साथ साथ हम अपना पुराना बेड भी निकाल दें, ठीक है। और मतलब गुलाब सिंह की चंपा आने के बाद कल को ऐसा ना हो कि उसका घर बस गया है, है ना, तो मैं भी उस आ, कहते हैं ना आ, कौन सा कपल कहते हैं, लव बर्ड्स को देखकर मैं भी अपने मन को मतलब ख़राब ना करूं, अपना मन परेशान ना करूं, है ना। चाहे जिस वजह से भी जो भी इसके यहाँ पर प्रॉब्लम आई है वो सबको सब नज़र आती हैं, लेकिन एक बार फिर से यहाँ से कहना चाहूँगी कि पुत्तन तुम कभी भी चुप नहीं रहे। सो ये मत कहो कि मैं चुप रही हूँ, ठीक है। बड़े एपिसोड बनाए हैं और अपने ही एपिसोड के थ्रू मैं ये एक चीज़ ये भी कहना चाहूँगी कि तीसरे को बीच से निकाल दो और सब के सब बन जाएं व्यूअर, तो देखा जाए इनको तो उधर से चाहे वो रिश्तेदार हैं, रिश्तेदारों ने अपने चैनल ओपन किए हैं, इधर पुत्तन अपने चैनल ओपन किए, दोनों लोग एक बार फिर से लाइव कर दें, लाइव फिर से क्या लाइव ही करें, बिल्कुल वैसे जैसे भावना अभिषेक ने की थी। और जी वहाँ पर व्यूअर्स जो हैं फुटबॉल की तरह कभी उधर जाते थे तो कभी उधर जाते थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने कभी भी कोई ना लाइव की ना कोई एपिसोड रिलीज़ किए। उनका फैसला जो भी है कोर्ट के थ्रू ही हुआ, ठीक है। और आज भावना जब भी, भी अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करती है तो वो अपनी खुशी खुशी करती है, अपनी 2nd marriage की करती है, जिसकी कि एक बेटी भी बहुत बड़ी है, सबको पता है, प्लस टू में है शायद, है ना।
तो ये चीज़ें हैं। तो मैं ये चाहती हूँ कि यहाँ पर कि उसने अटकलें लगाई, उसने लगाई एपिसोड देख देख कर कि जो चीज़ है, जो कमियाँ हैं, नहीं समझ में आती है, नहीं अच्छा लगता है, तो उसके लिए फिर दूसरे लोग भी एपिसोड बनाते हैं, तो उन एपिसोड बनाने वालों को फिर स्ट्राइक दी जाती है, उनको भी व्यूअर्स जो हैं पुत्तन के आके गलत सलत कमेंट्स करते हैं। तो उससे अच्छी बात यही होगी कि पुत्तन तुम जो कभी चुप नहीं रही, तुम करो लाइव। तो उधर से जो माँ जैसी मामी है, माँ जैसी मामी नहीं, माँ जैसी मौसी है, है ना, मामी जिसमें दो बार मामी आता है, वो लोग करें लाइव। तो अपने क्वेश्चन आंसर आप लाइव लाइव सामने आंसर करो ना, जरूरत ही नहीं आपको कहीं, कहीं किसी तीसरे की। और लाइव करो, व्यूअर्स भी देखेंगे, व्यूअर्स भी देखेंगे एक्चुअली में। यहाँ पर जी ये जो लाइव हुई है, कम से कम ये तो नहीं है कि तीसरे के मुंह में वो बात गई तो वो बात बदल गई, वो आवाज़ बदल गई, वो चीज़ें अलग अलग हो गई। अब तो लाइव लाइव ही कर लो तो फैसला यहीं सोशल मीडिया पर ही हो जाएगा, ठीक है। तो वही ज़्यादा अच्छा है, पीठ पीछे वार करने से बढ़िया है सामने आकर बातें करो और खुल के करो, बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम्हें ये चीज़ पता है कि तुम्हारा घर किसने तोड़ा है, बस ने तुम उसका भी नहीं दोगी, है ना। ये अपने डायलॉग पे फिक्स रहो। और बाकी ये है कि सच जो है वो सामने आना चाहिए, वो कैसे आएगा मैंने बता दिया, लाइव आप करो, लाइव उधर से हो। लेकिन अपने बड़े बुजुर्गों के जो भी जितने भी राज थे, जहाँ राजदार थे, वो जहाँ भी दफन है उनको वहीं दफन रहने दो, उनको मत निकालो, क्योंकि सबको पता है पुराने गड़े मुर्दे उखाड़े जाएंगे तो फिर वो जल्दी तो भाई हाथ में नहीं आती हैं बातें, ना ही वो कभी ठीक होती हैं, ठीक है। तो फिर तो वो जो भूकंप आता है वो सबको ही पता है कैसे क्या होता है। तो चलिए अभी मेरा वीडियो जो है एपिसोड वन, तो सेकंड एपिसोड जो है वो रूबरू आऊँगी मैं, आप लोगों के सामने बात करेंगे। जब तक आप लोगों के जो भी क्वेश्चन हैं आप कमेंट सेक्शन में लिख देना, तो मैं ज़रूर से आपके क्वेश्चन के आंसर लेके जो है यहाँ पर आऊँगी, आप लोगों से बात करूँगी। तो मिलती हूँ शाम को एक अच्छे से एपिसोड के साथ, जब तक के लिए आप अपना ध्यान।